हाई दोस्तों असलाब अलेकूब कैसे आप लो मेरा अब नवील एस 24 अल्टरा का वीडियो आप देख चीए को हो लेकिन एस 24 भी मैंने मंगाया नहीं था ना कभी उसको रिव्यू किया ना टेस्ट किया लेकिन वह अच्छा फोन था उसमें स्नाप ड्रागन का चिपसेट था लेकिन सैमसंग ने यहाँ पर डिजाश्टर किया है ऐसा सुनने में आया है तो सोचा यह मंगा लेते है और एक्जिडॉस की चिपसेट कैसा परफॉर्म करती है क्या है इसके अंदर केपेबिलिटीज कैई फोन सच में पहले के मुकाबले अच्छा है या फिर बुरा कर दि दिया था तो यह special edition है इसलिए यहाँ पे colors आपको देखने मिल रहे है blue green और orange यहाँ पे एक color है लेकि मैंने blue वाला मंगाया 8GB RAM और 256GB वाली internal storage के अंदर आती है यहाँ पेछे देख सकते है इसकी paper की seal लगी भी है इसको यहाँ से हम tear करते पहले और इसके अंदर से हमारा phone बाहर निकालते है तो यह है हमारा blue color में S24 और यहाँ पे कुछ चीजे रखी विये box में charger वगरा कुछ देते नहीं है यह लोग पहले दिया करते थे किसी का तो मजाग उड़ाया इन्होंने और फिर अगले साल से कुछ charger देना बन कर जिए तो यह है हमारा Samsung Galaxy S24 with Exynos chipset और यहाँ पे सामने यह paper लगा हुआ है यह फारता हूं आपके सामने देखते है एक बार में पढ़ता है ने क्योंकि S24 Ultra का नहीं पढ़ता था तो देखिए बीच में से इस तरीके से फढ़ गया पता नहीं यह कुछ नई technology नो ने invent किये कि बीच में से कुछ changes लाया है आपने S24 Ultra देखा होगा बिल्कुल हमारे S23 Ultra जैसा ही जो है दिखता हूँ बहुँ जादा कुछ फरक यहां पे है नि बस sides वगर में फरक है लेकिन इस phone के अंदर S24 में फरक है अब यह फरक आया है इसके flat sides में तो अब आप इसको hold करेंगे हाथ में तो बिल लेकिन अभी sharp corners दिया है बिल्कुल iPhone 14 के आपको याद दिलाएगा और iPhone 14 यह आपको side by side रखके भी दिखा देता हूँ बिल्कुल हूब हूँ उसकी तरह ही आपको लगेगा और in hand जो feel है आपको वैसी आएगी back side भी देखेंगे तो completely flat है और यहाँ पे जो glass इस्तमाल किया गया है पीछे और सामने की दरफ यह है Gorilla Glass Victus 2 जो S24 Ultra में आया है वो इसका advanced version है frame भी यहाँ पे aluminum का इस्तमाल किया गया है titanium इसको मत समझ लेना iPhone के माम नहीं भी बहुत लोग वही सोझ रहे थे के 15 के अंदर भी non-pro में भी titanium आया लेकिन ऐसा नहीं है ultra में आया titanium यह phone काफी हलका है और handy भी है सिर्फ 167 gram जो है इसका वजन है और यहाँ पर display भी आपको जो है इस बार completely flat देखने मिलता है तो मैं जरूर Android users की और Android fans की जो है इस पे राय जानना चाता हूँ क्योंकि iPhone users तो हमेशे से flat display ही इस्तमाल करते है आप लोग नहीं करते थे आपको curved display पसंद था और Samsung इसमें जो है सबसे पहले लेके आया था curved display आपको कैसा लगता है इसके वारे मुझे comment करके जरूर बताना आप लो IP68 की water resistance भी इसमें मिल जाती है और आप इसको 1.5 meter depth तक डुबा सकते हो पानी में खराब नहीं होगा उसके beyond जाएंगे तो हो सकता है तो इस मामले में तोड़ा iPhone के मुकाबले यह कम तर है दिस्प्ले की बात करें यहां पर तो 6.2 inches का डिस्प्ले इन्होंने इस फोन के अंदर दिया है और यह एक dynamic AMOLED 2X दिस्प्ले है with 120Hz adaptive refresh rate लेकिन इस डिस्प्ले का जो resolution है से full HD plus है resolution के मामले में iPhone 15 से कम है लेकिन इसमें refresh rate जो हायर आपको मिल जाता है लेकिन इस डिस्प्ले के अंदर वो anti-reflective coating नहीं है जो ultra में आपको मिलती है उसके लिए आपको ज़्यादा पैसे spend करने पड़ेंगे और ultra में actual में वो चीज जो है काफी कमाल की लगी मुझे आपको इसमें 2600 nits की peak brightness मिल जाती है और ये जो brightness है मैं side by side आपको iPhone 15 के भी रखके दिखा देता हूँ हाला कि दोनों phone auto brightness पे थे और दोनों को मैंने full पे रखा था brightness को लेकिन यहाँ पे मुझे iPhone जादा brighter लगा ये HDR content वगर आप व्यू करेंगे उस time पे peak hit करेगा 2600 nits का लेकिन अच्छा किया कि अच्छी brightness यहाँ पे दिया इस डिस्पले में और आप सोचेंगे बार बार आइफून का नाम क्यों ले रहा हूँ आपल से उठा के इस फोन में डाल दिया वो यह है कि always on display में आपको यह वाल पेपर दिखने वाला मोड देखने मिलेगा इसको on-off कर सकते है अपल ने यह चीज लेकिया था लोग इसका मजाग उडायते लेकिन यहाँ पे samsung ने यह चीज लेकिया और इस दिखने में इस फोन के अंदर दो speaker मिलते है एक यहाँ पे earpiece में बॉटम में आये इसकी loudness उना तो आपको 91 decibels का peak output जो है यह फोन निकाल के लिए वेरी गूड और flagship लेवल का ही है S24 Ultra से भी जादा निकाला इसने अब यहाँ पे इस फोन की सबसे disappointing चीज के वारे बात करते है वह इसका चिपसेट है Exynos 2400 इसके अंदर दिया है और ऐसा नहीं है कि यह चिपसेट जो है powerful नहीं है बाकी आपको जो general performance है वो snappy ही देखने मिलेगा इस चिपसेट का इसमें आपको issue नहीं आएगा लेकिन battery life जो है वो भी एक question mark रहती है इसकी बाकी S24 जो है वो 8GB के RAM के साथ आता है और app वो करा आप background में open रख सकते है और यहाँ पे reloading बहुत जादा आपको देखने नहीं मि सकते हो और यहाँ पर अगर आप extreme HDR जाते हो तो यह coming soon है ultra HDR पर जाते हो तो आप ultra settings में खेल सकते हो smooth और extreme में एक game छोटा सा खेल के आपको दिखाता हूं जैसे आप देख सकते हैं यहाँ गेमिंग के अंदर आपको कोई भी दिक्क्कत नहीं है कि smooth और 90 fps पर आप आराम से इस जो है इतना efficient नहीं माना जाता है exynos वाला रहता नहीं है अब यह कैसा है तो long run में ही अमको पता चलेगा लेकिन overrating का थोड़ा इसा issue लगा जब मैं बाहर इसको use करा था photography और विडियोग्रफी के लिए बाकि इसमें 25 watt की wired charging मिल जाती है जो के iPhone के मुकाबले कम है 27 तक जाता और इसमें wireless charging मिलती है 15 watt की और reverse wireless charging मिलती है 4.5 watt की जिससे आप अपने accessories चार्ज कर सकते हो और एक चीज़ में S24 Ultra की वीडियो में नहीं बताया आपको वो यह था कि इन devices के साथ अगर आप samsung.com से लेते हो जैसे मैंने लिया है तो आपको एक wireless charger जो है फ्री में मिलता है जिसम recommendation नहीं है इस phone को लेने का मज़ी आपकी है और साथ ही एक referral code भी देता हूँ जिससे 5% का आपको discount मिलेगा आपकी card value पे अब cameras की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको triple camera का setup मिलता है 50 megapixel, 10 megapixel, 12 megapixel और front facing camera इसमें आता है 12 megapixel का. तो cameras का performance कैसा है चली आपको बदाता हूँ. background में धूप रहेगी, selfie के दोरान तो इतने जादा details चेहरे पे आपको देखने नहीं मिलेंगे, lens flare भी देखने मिलेगा, बाकी अगर धूप चेहरे के पीछे से नहीं आ रही और indirect lighting है, outdoors में तो ठीक ठाक selfie निकाल देता है, artificial lighting में selfie के अंदर जादा details आपको देखने नहीं मिल तो quality अच्छी आती है portrait photos की selfie में, rear camera से normal images की बात करते है, तो यहाँ पे background से धूप आ रही है, तो image की quality काफी drop हो जाती है, और lens flare भी आपको देखने मिलता है, लेकिन अगर direct lighting नहीं है, sunlight डिरेक नहीं पढ़ रही, तो ठीक ठाक photo 1x mode में ये निकाल पाता है, और indoor lights में भी ठी की है इसकी quality, rear camera से portrait mode में again edge detection बहुत अच्छा है, जो Samsung के phones में देखने मिलता है, लेकिन धूप अगर पीछे से आ रही है, तो इतनी अच्छी quality नहीं मिलेगी आपको देखने में, लेकिन जब lighting proper है, तो quality बेटर आती है, 1x के अंदर, लेकिन जब हम shift करते है, 2x पे portrait में, तो पता नहीं, इसको क्या होता, एकदम खराब कर देता है, चेहरे पे focus ही नहीं कर पाता, और background में नहीं, foreground में blur कर दिया, और ये चीज़ चेक करने के लिए, मैंने किसी और की भी photo लेके देखा, कि शायद मेरे चेहरे से नफरत होगी इसको, तो नहीं, दूसरों के चेहरे से या indoor shots भी जो है, काफी अच्छे निकल के आते है इस phone से, लेकिन क्योंकि ये phone macro photography को support नहीं करता, तो सब out of focus shots देखने मिलते हैं, जो apple करता है, अब non pro के साथ, वही samsung भी करता है, night time में ली गई, indoor light में कुछ selfies वगरा मैंने ली थी, तो इतनी कुछ खास मुझे लगी नहीं, honestly, portrait में भी अगर lighting पीछे से आ रही है, तो ये completely खराब कर देता है, usable नहीं रहती है, लेकिन lighting अगर प्रॉपर है indoor में, तो ये ठीक ठाक portrait photos निकाल सता है, बागी air detection अच्छा है, main camera से मैंने कुछ और night time के photos लिया, जैसे ही है, मैं बैठा हूँ यहाँ पे, तो ठीक ही लगी म lighting बहुत अच्छी होनी चाहिए, लेकिन इसमें भी अगर पीछे से lighting आती है, तो गड़बड करता है, यहाँ पे भी है, 4K 30fps पे selfie वीडियो जो मैंने लिया, बिल्कुल मुझे quality पसंद नहीं आई, iPhone के level की तो बिल्कुल भी नहीं है, 80,000 के phone के like भी नहीं है, आख पे भी focus जो है, पकड़ रहा चोड़ रहा है, और edges पे देखेंगे स्क्रीन के, तो वो हिलता भी अगर आप normal walk करते तब भी, अब rear camera की वीडियो की बात करें, तो यहाँ पे quality, front camera से तो बेटर है, यह भी 4K 30fps पे लिया था, मैंने 4K 60 पे भी यह जा सकता है, फिक ठाक quality निकल के आती लेकिन full comparison जब करूंगा, दो phone जब साथ में होंगे, side by side, तब हमको समझ मैंगा, यहाँ पे quality जो है, वीडियो की outstanding नहीं है, photos जो है, वीडियो से बेटर थे इस phone के, portrait videos rear camera से, S23 Ultra से भी बेटर है, और S24 Ultra से भी बेटर है, इस वाले phone के अंदर, जहाँ पे chair पे focus, defocus, वो problem नह आ रहा है, और यहाँ पे मैं जब walk कर रहा हूँ, तब भी जटका जो लग रहा था, S24 Ultra में, वो नहीं लग रहा, लेकिन उतनी अच्छी quality नहीं है, जितने महेंगे phone में होनी चीए, फिर भी उससे बहतर phone से, Samsung के खुद के, यह quality बेटर निकल के आई, इस phone में, बाकी video stabilization मु इससे, तो यह थी दोस्तो, इसकी camera quality, photos और वीडियो के मामले में, जो भी मैंने बताया आपको, यह मैंने बड़े screen पे देखा है, 4K resolution पे देखा है, और यहाँ पे इस हिसाब से मैंने verdict दिया, लेकिन मेरा final verdict नहीं है, जब मैं इसको compare करूंगा, इसके competitor से, जो के iPhone 15 है, तब मैं आपको ज़्यादा अच्छे से बता पाऊंगा, शायद यह उससे better हो, शायद ना हो, लेकिन अभी जो मुझे समझ में आया, जो देखकर पता चला, वो मैंने आपके सामने बताया, कि इसकी photo quality, जो है, ultra वाले phone जितनी अच्छी नहीं है, और अगर आप ज़्यादा पे क camera पे हो, बस आपको circle करना है, नीचे navigation bar को press करके, और आप कोई भी चीज जो है, तलाश कर सकते है, आपको live translate का option मिलता है, during voice calls, आप English, Hindi, Chinese वगरा, किसी भी language में translation कर सकते है, आपकी आवाज सामने वाले को नहीं जाएगी, उसमें एक setting होती है, सामने वाले को वो translated आवाज ज करने के लिए, translate करने के लिए, correction करने के लिए, note assist मिलता है, जिसमें notes को आप summarize कर सकते हो, उनकी spelling correct कर सकते हो, और covers भी generate कर सकते हो, browsing assistant भी आपको मिल जाता है, जिसमें आप web browsing करने के time पे, website को पूरे summarize कर सकते हो, आपको transcribe assist भी मिलता है, जिसमें आप अपनी voice calls या voice recording को transcript कर सक और AI ग्यालकरी तो आपको मिलती है जिसमें आप सब्जेक्स को यहां वहां मूव कर सकते हो बैगराउंड रिमूव कर सकते हो जेनरेटेव AI मिलता है जिससे आप फोटो अगर आपकी छोटी है आपको और बड़ा करना है तो वो उसको बड़ा करके भी आपको दे देगा यह सारे AI फीचर्स जो S24 Ultra में है इसके अंदर भी दे दिये फीचर्स अच्छे है काफी सारे चीज़े अच्छे तरीके से काम करती है काफी सारे चीज़ों में इंप्रूब्मेंट की जते लेकिन एक बात का ध्यान रखना आप 80,000 रुपे इस फोन के लिए लेकिन जो AI फीचर यह सिफ 2025 तक ही काम करेंगे तो एक देट साल का टाइम है आपके पास उसके बाद यह फीचर जो है पेड हो जाएंगे काम बाद में भी करेंगे लिकिन आप से पैसे लिए जाएंगे उसके लिए आप ये फोन, S24, S24 Ultra या iPhone का कोई भी मॉडल ले रहे हो तो एक बात का ध्यान रखना ये सारे फोन के लिए कांज के बने हो दे और इनके लिए अच्छा प्र्रोटेक्टिव केस लेना जो है बहुत जाए होता है जैसे मैंने S24 Ultra पे मेरे ये रिंके का केस लगाए हुआ है बहुत ही कमाल की drop protection देता है, मैंने अपने iPhone के साथ drop test की, आपने देखा भी है, तो सेम चीज़ आप S24 के लिए भी ले सकते हैं, और iPhones के लिए ले सकते हैं, तो ये इनका एक आता है, रिंग के fusion case, ये बहुत ही drop protection देता है, और देखने में भी काफी खुबसुरत है, पीछे व पर इसके लिए भी आप जा सकते हैं, और ये सब केसे जो है, रिंके के, iPhone के हो, Samsung के हो, OnePlus के हो, इनका लिंक है, description में वहाँ से जाईए, और एक coupon code है, उसको apply कीज़े तो आपको flat 18%, 18% off मिल जाएगा, at checkout, और checkout पे हमारा coupon code जो बताया है, वो apply करना, और देख ले ना, दूसरे coupon code होंगे वहाँ पर, आपको best discount जो है, मेरे दिएवे coupon code पर ही मिलेगा, अब honestly मुझे बताये दोस्तों, क्या ये सब बाते जो मैंने आपको बताया, Samsung Galaxy S24 के बारे में, इसके लिए आप 80,000 रुपीज पे करेंगे, या नहीं करेंगे, जो भी आप सोचते है, मुझे comment में लि लेना चाहेंगे, let me know in the comments section below, उभी किता दोस्तों, आपको आज का वीडियो पसने आओगा, पसने वीडियो के शेयर जरू कीजिए, मेरे इस चैनल को, subscribe जो कीजिए, goodbye